जी, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। तो कैसे हैं आप? I hope आप ठीक होंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो बागवान भाइयों, तो लास्ट ईयर हमने एक प्लांट में जो है trichoderma aur psudomonas का एक ट्रायल किया था, क्योंकि आपके सामने जो ये प्लांट है, इस प्लांट में जो है जड़ जड़ सडन की समस्या हो गई थी। इसका जो जड़ें थी वो पूर्णतः जो है डैमेज हो चुकी थी और हमने इसको काफ़ी देर से भी चेक किया था क्योंकि इसके पत्ते जो है ब्राउन हो गए थे, तो हमें लग रहा था कि कुछ ना कुछ इस प्लांट में दिक्कत है। तो उसके बाद जब हार्वेस्ट के बाद हमने इसको चेक किया तो इसकी जो है ज़्यादातर जड़ें, मोटी मोटी जड़ें सारी ख़त्म हो चुकी थी। तो उसके बाद जैसे जिस तरह से इस प्लांट की कंडीशन थी तो उस तरह से मैं कह सकता था कि ये प्लांट जो है पूर्णतः डैमेज हो चुका है, क्योंकि हमारे पहले भी का ये प्लांट जो है इस तरह से डैमेज हो चुके थे, क्योंकि ये एक इस तरह का रोग है ना जो बहुत तेज़ी से फैलता है और बहुत जल्दी से प्लांट को ख़त्म कर देता है। और इसमें आप चाहे कितना भी केमिकल या कोई दवाइयाँ यूज़ करो तो वो रुकता नहीं था। तो हमने पहले भी जो है केमिकल से जो है एक दो प्लांट थे हमारे, तो उनको बचाने की कोशिश की थी, परंतु वो नहीं बचे थे और हम उसमें जितना ज़्यादा वो एक्सपेरिमेंट करते रहे उतने ज़्यादा वो ख़त्म होते गए। तो केमिकल जो है जड़ सड़न के लिए किसी भी तरह से फ़ायदेमंद नहीं है, परंतु इस प्लांट में हमने किसी तरह का केमिकल इस्तेमाल नहीं किया। इस प्लांट पे हमने trichoderma aur psudomonas जो एक जैविक दवाइयाँ हैं तो उनको हमने इस्तेमाल किया। तो आपने पिछले साल जो है मेरे चैनल पे ये वीडियो देखी भी होगी, तो उस वीडियो में हमने बताया होगा कि हमने किस तरह से जो है इसमें trichoderma aur psudomonas की एप्लीकेशन डाली है। तो उसके बाद आज मैं इसके रिज़ल्ट देखने आया हूँ। तो इस प्लांट के जो है रिकवरी काफ़ी फास्ट हुई है। तो पिछले साल जब हमने इसको चेक किया था उस टाइम केवल इतना जैसा हिस्सा इस प्लांट का केवल इतना जैसा हिस्सा ही सही सलामत था, परंतु और जो ये वाले हिस्से थे इसमें जो है काफ़ी ज़्यादा अंदर तक सड़न चली गई थी और इधर से जो जड़ें थी वो भी बिल्कुल ही सड़ चुकी थी। परंतु अब जो है यहाँ से जो हमारी उस टाइम जो नहीं बिल्कुल छोटी छोटी रूट्स थी यहाँ पे, छोटी छोटी बिल्कुल जो रूट्स थी यहाँ पे वो हमने ऐसे ही छोड़ दी थी और इसको trichoderma psudomonas की एप्लीकेशन करने के बाद हमने इस तरह से इसको थोड़ा मिट्टी से ढक दिया था ताकि जो छोटी छोटी रूट्स है उसके थ्रू ये पौधा जो है मिट्टी से न्यूट्रिशन ले सके। तो वो हमारा जो एक्सपेरिमेंट था वो काफ़ी सफल रहा। इस एरिया में भी जो छोटी छोटी हमारी रूट्स थी, आप देख सकते हैं इस तरह की जो छोटी छोटी रूट्स थी इसमें, तो वो जो है इस मिट्टी से अब न्यूट्रिशन ले रही है और इस प्लांट के लिए अब पोषण ये मिल रहा है। तो इस साल हम देख पा रहे हैं कि इस प्लांट में इधर से लेकर इधर तक इसका हिस्सा जो है पूर्णतः सही सलामत है। तो इतना एरिया सेफ़ होना हमारे लिए एक बहुत ही खुशी की बात है, क्योंकि ये ट्रायल एक्सपेर ये एक्सपेरिमेंट जो है सफल रहा। trichoderma aur psudomonas का हमने जो यहाँ पे यूज़ किया था तो उससे जो इस प्लांट में रिकवरी हुई है। जैसा कि हमने सुना था कि ये दवाइयाँ काम करती है, ये सच में ही काम करती हैं, तो इसमें कोई भी दो राय नहीं है, ये सच में काम करती है। जड़ सडन के लिए trichoderma psudomonas और एच टू ओ टू जो पहले इसमें इन दो एप्लीकेशन से पहले जो इस्तेमाल किया जाता है, तो उससे जो है सॉल्ट सैनिटाइज़ की जाती है। तो आप जो है इन दवाइयों का इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपकी जड़ सडन की समस्या है। परंतु जड़ सडन जो है अगर इसको टाइम से रिकवर किया जाए तो ये रिकवर हो जाता है, अगर लेट हो गया तो अन्यथा ये ये रुकता नहीं है, बढ़ जाता है। तो ये ट्रायल काफ़ी सफल रहा है और इस प्लांट में क्रॉप भी काफ़ी अच्छे है। हालांकि जो इसके पत्ते हैं अन्य प्लांट के मुकाबले जो है थोड़े लाइट ग्रीन है, क्योंकि इस प्लांट में हमने कोई भी किसी तरह का केमिकल नहीं डाला है, बिल्कुल ऐसे ही रख दिया है। तो मार्च में भी हमने इसमें trichoderma psudomonas की एप्लीकेशन की और लास्ट ईयर भी हमने जो है हार्वेस्ट हार्वेस्ट के बाद जो है इसमें trichoderma psudomonas की एप्लीकेशन की थी, तो काफ़ी अच्छा फ़ायदा मिल रहा है। तो अभी हम इस प्लांट में थोड़ा जैसा एक और एक्सपेरिमेंट करेंगे, क्योंकि रूट जो है इसकी जो ये हिस्सा है, इस हिस्से की जो रूट है वो हमने डेवलपमेंट उनकी डेवलपमेंट करवानी है, तो उसके लिए हमें काम करना पड़ेगा और हम जो भी तरीका अपनाएंगे वो जैविक में ही अपनाएंगे, क्योंकि जैविक से हमें काफ़ी अच्छा फ़ायदा देखने को मिल रहा है। तो ये हिस्सा हमने ऐसे रखा हुआ है क्योंकि यहाँ से छोटी छोटी जो फीडिंग रूट्स है वो जो है इस मिट्टी से सॉइल, इस सॉइल से जो है अपना पोषण ले रही है। तो ये प्लांट काफ़ी रिकवर होने की स्थिति में है, तो हमें अच्छा लग रहा है क्योंकि हमने उम्मीद छोड़ दी थी कि ये प्लांट रिकवर होगा। तो बाकी देखते हैं, आपको दिखाता हूँ मैं इस प्लांट में क्रॉप कैसी है। हालांकि इस पेड़ में जो है थोड़ी कुछ बीमारियाँ हैं, क्योंकि इस हिस्से में थोड़ी बीमारियाँ हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है धूप बहुत कम लगती है और थोड़ा शेडी जैसा एरिया है। तो <clears throat> इस प्लांट में हम आपको क्रॉप दिखाते हैं। ये हमने आलू यहाँ पे लगाए हुए हैं, देसी आलू। ये देख सकते हैं आप क्रॉप इस प्लांट में। और ये देखिए पत्ता। तो बागवान भाई आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।